Hello friends, welcome to SafaltaMantra. आज काफ़ी दिन बाद एक बार फिर से एक बहुत बड़ी अपडेट सुनने को मिली है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोगों के बीच एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आए हैं और ये चुनाव के समय में, अंतिम समय में काफ़ी सही सिद्ध होने वाली है। आप सभी लोगों को पहले भी इसके बारे में बता चुके हैं, तो सभी लोग वीडियोज़ को एंड तक जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, टेलीग्राम पर जुड़ना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे, पिछले दिनों वायरल फीवर के कारण आपको क्लासेस स्टार्ट करने वाले थे, लेकिन फिर क्लासेस को पोस्टपोन करना पड़ा। उम्मीद है नेक्स्ट वीक यानी कि मंडे से आपको Supertet Junior टेट और प्राइमरी टेट की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, तो आप लोग उन क्लासेस को जरूर देखिएगा और अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। तो यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों सुपर टेट एग्जाम की, यानी कि Supertet Junior नहीं बल्कि supertet primary, जो कि आपका मेन फोकस है, जिसकी तैयारी में आप लोग काफ़ी समय से लगे हुए हैं। इसको लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है कि पदों की संख्या का निर्धारण किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, एक मुख्यमंत्री स्तरीय समिति बनाई गई है और इस समिति के माध्यम से जांच की जा रही है कि कितने पद खाली हैं, कहां पर कितने पद खाली हैं, इसको लेकर जांच की जा रही है और उम्मीद है कि इस मंथ के एंड में इसकी पूरी पुष्टि कर ली जाएगी। इसके बाद इलेक्शन के पहले नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। तो इसके बारे में जो न्यूज़ आई है वो आप लोगों के सामने लेकर आते हैं। साथ ही साथ यूपी टेट का एग्ज़ाम आपका नवंबर में होने के लगभग हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं और इस बार इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन ना किया जाए, इस स्थिति को देखते हुए ही एग्ज़ाम को आगे बढ़ाया जा रहा है। तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे, नई शिक्षक भर्ती इसी माह हो सकता है ऐलान, तो ये आप सभी लोगों के लिए एक बड़ी खबर हो सकती है। तो दोस्तों न्यूज़पेपर की कटिंग है, काफ़ी लोग विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन जैसा कि मुझे लगता है, तो दोस्तों आपको बता दें कि इलेक्शन का समय है और इलेक्शन के पहले, चूंकि भर्ती इलेक्शन के बाद या इलेक्शन के बीच में ही पूरी होगी, लेकिन इलेक्शन के पहले आचार संहिता लगने के पहले नोटिफिकेशन जारी होना जरूरी होता है। तो उम्मीद है कि आपका यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद ही सुपर टेट का नोटिफिकेशन भी जल्द से जल्द जारी कर दिया जाएगा और आचार संहिता लागू होने से पहले ही इसको भी जारी कर दिया जाएगा। ऐसी पूरी पूरी हंड्रेड परसेंट संभावना है, क्योंकि चुनावी वर्ष है, चुनाव का समय निश्चित तौर पर आपने अन्य विभागों में भी देखा होगा वैकेंसीज काफ़ी अच्छे से आ रही हैं, तो उम्मीद कर सकते हैं आप लोग भी कि और अच्छे ढंग से अपनी तैयारी में लगे रहें। हमारी पुरानी प्लेलिस्ट से आप लोग क्लासेस को देख सकते हैं, जिसमें supertet primary, supertet junior और साथ ही साथ यूपी टेट की क्लासेस की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर पूरी न्यूज़ की बात करते हैं तो सीधे सीधे यहाँ पर लिखा गया कि बेसिक शिक्षा विभाग के प्राथमिक स्कूलों में नई शिक्षक भर्ती का ऐलान इसी माह होने के आसार हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर राजस्व परिषद अध्यक्ष मुकुल सिंघल की अगुवाई में बनी तीन सदस्यीय कमेटी पंद्रह दिन में रिक्त पदों व विद्यालयों के पद निर्धारण प्रक्रिया को खंगाल रही है। नई भर्ती के पदों के हिसाब से इस बार की भर्ती जो है वो सबसे बड़ी भर्ती हो सकती है। हालांकि इस खबर से मैं सहमत नहीं हूँ, उम्मीद नहीं है कि इतनी बड़ी भर्ती होगी, क्योंकि इसमें सीधे सीधे लिखा हो कि सत्तर हज़ार से अधिक पद खाली हैं। कमेटी की रिपोर्ट सौंपने के बाद ऐलान किए जाने की तैयारी, यानी कि कमेटी जाँच कर रही है, उसके बाद पदों की संख्या को देखते हुए ये ऐलान हो सकता है। परिषदीय विद्यालयों में नई शिक्षक भर्ती की मांग लंबे समय से की जा रही है और बेसिक शिक्षा विभाग ने उनहत्तर हजार के समय जब कोर्ट में मामला चल रहा था तब कोर्ट में हलफनामा के माध्यम से इन्होंने बताया था कि इक्यावन हजार एक सौ बारह पद जो हैं वो अभी रिक्त पड़े हुए हैं। खाली पदों को नई शिक्षक भर्ती में जोड़ा जा सकता है। तो इसके आधार पर उम्मीद है कि पचास हजार तक वैकेंसी आने की पूरी पूरी संभावना बनी हुई है। साथ ही साथ देखिए, वहीं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के सारे पद तीन चरणों की काउंसलिंग में भरे नहीं जा सके हैं। उधर सेवानिवृत्त होने वाले अध्यापक व कोरोना काल में काल कवलित हुए शिक्षकों का ब्यौरा जुटाया जा रहा है। संकेत हैं कि कमेटी अपनी रिपोर्ट जल्द सौंपेगी, क्योंकि विलंब होने पर विधानसभा चुनाव से पहले भर्ती पूरा हो पाना मुश्किल है। जी हाँ दोस्तों, सबसे मेन बात यही है, इसी को ध्यान में रखते हुए आपकी पूरी जो ब्यौरा तैयार किया जा रहा है, निश्चित तौर पर इस इलेक्शंस के पहले आप लोगों को पूरा नोटिफिकेशन इस सुपर टेट का मिल जाएगा। साथ ही साथ हम बात करते हैं यूपी टेट की, तो जो लोग पहली बार यूपी टेट देंगे या यूपी टेट में अच्छे अंक लाना चाहते हैं वो अभी से यूपी टेट की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि बहुत ही जल्दी पूरी प्रक्रिया होने वाली है। इस भर्ती की तैयारियों के तहत यूपी टेट नवंबर में कराने की तैयारी है। शासन ने परीक्षा संस्था से इस संबंध में प्रस्ताव मांगा है और जहां तक की उम्मीद है प्रस्ताव भेज भी दिया गया और जल्द ही इसका नोटिफिकेशन भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको बता दें दोस्तों, सी टेट का एग्जाम, सी टी ई टी का एग्जाम भी आपका दिसंबर में होने की पूरी पूरी संभावना बनी हुई है। तो आप लोग अच्छे से जिस एग्जाम की चाहें उसकी तैयारी कर सकते हैं। कोई भी डाउट होने पर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। काफ़ी लोगों के पिछले दिनों से कमेंट्स आ रहे हैं कि Supertet Junior की क्लासेज स्टार्ट करिए, क्लासेज आप नहीं लेने, तो उन सभी के कमेंट्स देखे हुए हैं। आप सभी लोग इतना सपोर्ट कर रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन वायरल फीवर एवं कोल्ड की वजह से आपको क्लासेज नहीं दे पा रहे थे। मंडे से पूरी कोशिश करेंगे कि पूरी आपको प्रॉपर कम से कम एक या दो क्लासेज डेली की डेली प्रोवाइड करते रहें। आप लोग जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।